आज की वीडियो गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोस में से एक है और आज हम डिस्कस करने वाले हैं हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड के बारे में, यानी कि HCC कंपनी के बारे में। जानेंगे कि भाई क्या वो अपडेट हैं जो एक इन्वेस्टर को पता होनी चाहिए, कंपनी के रिगार्डिंग क्या न्यूज़ निकल के सामने आ रही हैं और वहीं इन्वेस्टर और ट्रेडर किस तरह से इस कंपनी को देख रहे हैं, वो सारी इंपॉर्टेंट अपडेट आज हम कवर करने वाले हैं। आप देखेंगे तो 51 रुपीस का ये स्टॉक है और लगभग 52 रुपीस के आसपास बढ़ रहा है। अगर आप एक महीने का रिकॉर्ड देखते हैं तो आपको नज़र आएगा कि ये स्टॉक 2 जुलाई को छियालीस रुपये का था, जो आज बढ़कर लगभग 51 रुपीस पे आ गया है, यानी कि 10% का रिटर्न कंपनी ने इधर दिया है 4 जुलाई से लेकर अभी तक। यहाँ पर हमें ये भी जानने को मिल रहा है कि भाई कहीं ना कहीं कंपनी में अच्छी ग्रोथ हुई है। अब देखते हैं कि भाई मनी कंट्रोल क्या कहता है और मनी कंट्रोल में किस तरह से इस कंपनी का डेटा नज़र आ रहा है। उसके बाद हम चीज़ें आगे डिस्कस करेंगे, जैसे कंपनी को लेकर क्या न्यूज़ है, क्या वो बातें जो आपको पता होनी चाहिए और इस कंपनी के जो इन्वेस्टर हैं, जो ट्रेडर हैं, किस तरह से अपनी जगह बना रहे हैं और बाइंग सेलिंग क्या चल रही है। अगर आप देखेंगे, मैंने मनी कंट्रोल पे हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड का स्टॉक खोला हुआ है। 51.86 रुपीज़ का स्टॉक है जो स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। आप देखेंगे तो जो सबसे इम्पोर्टेंट एक एनालिसिस होता है, इस एनालिसिस को बोलते हैं सोट एनालिसिस। और मनी कंट्रोल के द्वारा जो कंपनी सोट एनालिसिस निकला है इस कंपनी का, वो आप इधर नोटिस करेंगे तो आपको नज़र आएगा कि कंपनी में 11 स्ट्रेंथ है। जब कंपनी की जो स्ट्रेंथ है 11 है तो ये अच्छा साइन है, यानी कि अच्छी खासी स्ट्रेंथ है। और उससे भी अच्छा साइन ये है कि कंपनी में कोई वीकनेस नहीं है, सिर्फ 4 वीकनेस है, यानी कि स्ट्रेंथ और वीकनेसेस के कंपैरिजन में स्ट्रेंथ का जो नंबर है वो काफ़ी बड़ा है। जब ऐसी सिचुएशन हमें देखने को मिलती है सोट एनालिसिस में स्ट्रेंथ और वीकनेसेस में इतना बड़ा डिफरेंस हमें जब देखने को मिलता है तो इसका मतलब साफ है कि कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है। फंडामेंटली यानी कि कंपनी जो बिजनेस कर रही है, जिस कंपनी जिस बिजनेस को लेकर चल रही है अभी तक, उससे कंपनी का जो फाइनेंशियली ग्रोथ है वो अच्छा हुआ है। यहाँ पर आप देखेंगे तो टेक्निकली या न्यूज़ बेस हम अगर हम बात करें तो दो कंपनी में अपॉर्चुनिटीज़ निकल के आई हैं, कोई भी थ्रेट नहीं है, यानी कि थ्रेट फ्री कंपनी है, किसी भी तरह का कोई खतरा नहीं है। और ऊपर से दो अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं। अपॉर्चुनिटीज़ हमेशा तो नहीं रहती, ये बात सबको पता है, क्योंकि अपॉर्चुनिटीज़ डिपेंड करती हैं कि भाई सिचुएशन क्या है कंपनी में और क्या चीज़ें आ रही हैं सामने। तो दो अपॉर्चुनिटीज़ निकल के सामने आई हैं, जो कि क्लियरली संकेत करता है कि भाई कंपनी न्यूज़ वाइज और कंपनी टेक्निकली वाइज भी स्ट्रॉन्ग है, और इसी वजह से जो कंपनी का सोट एनालिसिस है बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्स दे रहा है।
टेक्निकली देखें तो कंपनी बहुत ज़्यादा बुलिश सिग्नल दिखा रही है, यानी वेरी बुलिश आपको इधर नज़र आएगा। वेरी बुलिश यानी कि शेयर को ऊपर के बढ़ने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा हैं। थोड़ा नीचे चलने के बाद आपको एडवांस चार्ट देखने को मिलेगा और एडवांस चार्ट तो क्लियरली बताता है कि भाई ये जो स्टॉक है हम कह सकते हैं कि लगभग चार जून से कंटिन्यूसली बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है और चार जून से लेकर ग्यारह जुलाई तक स्टॉक ने ज़बरदस्त तेज़ी दिखाई है, जो हमें इस डेटा में भी नज़र आती है। थोड़ा और नीचे चलते हैं तो हमें पाइट्रोसिक स्कोर नज़र आएगा। ये ऐसा स्कोर होता है जिससे हमें कंपनी का फाइनेंशियल ग्रोथ पता चलता है और क्लियरली लिखा है कि कंपनी फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। जब कंपनी फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग होती है तो इसका मतलब ये है कि भाई कंपनी एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स देगी आगे भी और कोई बड़ा क्राइसिस, कोई बड़ी मुसीबत आती है तो कंपनी अपने आप को सस्टेन भी कर पाएगी। वहीं यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सबसे ज़रूरी पार्ट यानी कि वॉल्यूम। कल अगर हम बात करें तो चौदह करोड़ का वॉल्यूम ट्रेड हुआ, यानी चौदह करोड़ स्टॉक को nse और बीएसई के ऊपर बाय और सेल किया गया। ये वॉल्यूम बहुत ही अच्छा माना जाता है क्योंकि जब कंपनी अपने पाँच करोड़ के वॉल्यूम से ऊपर चली जाती है तो हम कह सकते हैं कि इन्वेस्टर ट्रेडर काफ़ी ज़्यादा इस कंपनी में एक्टिव हैं। और ये जो एक्टिवनेस होती है ये कहीं ना कहीं कंपनी की एक छोटी सी न्यूज़, कंपनी जिस सेक्टर से बिलोंग करती है उस सेक्टर को लेकर कोई भी छोटी बड़ी न्यूज़ से कंपनी के share price पे बहुत ज़्यादा फ़र्क हमें देखने को मिलता है। और यही चीज़ आगे भी हमें देखने को मिलेगी। चौदह करोड़ के वॉल्यूम में चार करोड़ डिलीवरी लिया गया, यानी चार करोड़ स्टॉक को तो सीधा बाय ही किया गया, बाकी रह गए दस करोड़ जिसके अंदर बाइंग सेलिंग हमें देखने को मिली। कहने का मतलब ये है कि छब्बीस परसेंट की डिलीवरी और चौदह करोड़ का वॉल्यूम हमने हमने देखने को नजर आया। अभी तो ऑलमोस्ट मार्केट ओपन ही हुई है, तीन करोड़ के आसपास का वॉल्यूम आप इधर स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि भाई कंपनी वॉल्यूम के एनालिसिस या वॉल्यूम के अपडेट को लेकर बहुत पॉजिटिव है और अभी तक हमने जितना भी देखा, चाहे वो शॉर्ट एनालिसिस हो या फिर वॉल्यूम एनालिसिस हो, हमें कंपनी को लेकर पॉजिटिविटी ही नज़र आई है। इसके बाद अब हम देखेंगे भाई कि कंपनी nse के डेटा को क्या बताती है। और nse के ऊपर मैंने हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड खोला हुआ है। इधर भी आपको 51.86 रुपीज़ का स्टॉक देखने को मिलेगा। ये मैं प्राइस इसलिए बताता हूँ हर वेबसाइट पे ताकि आपको अगर कंपनी का नाम थोड़ा प्रॉब्लमेटिक लगे तो फिर आप share price को देखकर आइडिया लगा सकते हैं कि हम अगली वेबसाइट पे भी उसी कंपनी की बात कर रहे हैं जिसकी हम पिछली वेबसाइट पे कर रहे थे। सबसे पहले हम ट्रेड इन्फॉर्मेशन देखेंगे तो आपको क्लियर नज़र आएगा कि भाई कंपनी में जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं वो अब कंपनी के स्टॉक को सेल करना चाहते हैं। लगभग एक करोड़ अट्ठाईस लाख की सेल क्वांटिटी उन्होंने लगाई हुई है।
ये नंबर काफ़ी बड़ा है और इस बड़ी क्वांटिटी में अगर कोई इन्वेस्टर सेल कर रहा है, इसका मतलब दो ही रीज़न है, या तो उसने अच्छा प्रॉफिट बना लिया है या फिर उसको इस कंपनी में पोटेंशियल नहीं दिख रहा, इसलिए उस स्टॉक्स को सेल करना चाह रहा है। कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम भी हो सकती है, लेकिन वो बहुत रेयर होता है। तो कंपनी की जो सेल क्वांटिटी है काफ़ी हाई है, लगभग एक करोड़ अट्ठाईस लाख के आसपास, और जो बायर्स हैं, जो खरीदने वाले हैं, वो ज़्यादा नहीं है। आप देख सकते हैं फोर्टी टू लाख के आसपास की ही बाय क्वांटिटी है। अगर आप कंपनी का प्री ओपन मार्केट देखते हैं तो आपको नज़र आएगा कि कंपनी साठ रुपये तक ग्रो हो सकती है अगर सब कुछ सही रहा तो, यानी कि लगभग नौ रुपये का ग्रोथ हमें देखने को मिलने वाला है। और यहाँ पर अगर स्टॉक कम चौवन रुपये पे आ गया, अभी इक्यावन रुपये पे, वहीं अगर ये चौवन रुपये पे आ गया तो तीन सौ की आपको बाय क्वांटिटी देखने को मिलेगी। वहीं अगर ये छप्पन पे आ गया तो पच्चीस की बाय क्वांटिटी, सत्तावन पे आने के बाद आठ हज़ार की बाय क्वांटिटी आपको देखने को मिलेगी। वहीं अगर ये स्टॉक साठ पे आ गया तो लगभग दस हज़ार की आपको बाय क्वांटिटी देखने को मिलेगी। इसके अपोजिट भी स्टॉक चल सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। जैसे अगर स्टॉक पचास पे गिर गया तो सेलिंग एक्टिव हो जाएगी और पचास पे सीधा लगभग one thousand six hundred fifty six stock को सेल कर दिया जाएगा। फिर उसके बाद उनचास पे भी वही चीज़ होगी, सैंतालीस पे भी वही होगी और फोर्टी फोर यानी कि चवालीस पर भी आपको पचास की सेल क्वांटिटी तो देखने को मिलेगी। कह सकते हैं कि कुछ खास नहीं है। बाकी गाइज आपका क्या सोचना है इस कंपनी को लेकर कमेंट करके बता सकते हैं। हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड जो है, इसके अगर हम इंपॉर्टेंट रिसोर्स पे चर्चा करें तो कंपनी का जो मार्केट कैप है वो 8,734 करोड़ है, यानी कि एक लार्ज कैप कंपनी के अंदर ही आ जाती है, एक मिड कैप कंपनी तो इसको बोल ही सकते हैं। वहीं कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय 21% का है और रिटर्न ऑन इक्विटी आपको इधर मेंशन नहीं होगा। स्टॉक का पीई भी आपको देखने को नहीं मिलेगा और वहीं कंपनी की जो करंट प्राइस है वो 52 के आसपास आपको देखने को मिलेगा। बुक वैल्यू आप देखेंगे तो कंपनी की माइनस में चली गई है। डेट टू इक्विटी आपको इधर देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन ये आप समझ जाइए कि 8,734 करोड़ की कंपनी के ऊपर 2,223 करोड़ का कर्ज है। वहीं गाइज अगर हम कंपनी के सेल ग्रोथ की बात करें तो लगभग माइनस फाइव पॉइंट एटी फाइव आपको देखने को मिलेगा, जो कि एक नेगेटिव है। ओवरऑल हम कह सकते हैं कि भाई कंपनी के जितने भी इंपॉर्टेंट रेशोज हैं वो काफ़ी ज़्यादा एवरेज हैं। अब आपका क्या सोचना है एचसीसी के बारे में, यानी कि हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी के बारे में, वीडियो के नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी किसी भी तरह का कोई बाय सेल होल्ड रिकमेंडेशन नहीं है, ना ही आपको कोई फाइनेंशियल एडवाइस है। तो गाइज मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.